हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Samsung Galaxy A15 5G phone में आप लोग always on display को कैसे बंद कर सकते हो। अगर आपके पास एक Samsung Galaxy A15 5G phone है और इस फ़ोन में जो है आपको always on display को बंद कर देना है। अगर आपके फ़ोन में always on display इनेबल है गाइस, तो आपके फ़ोन में जो है जब भी आप लोग अपने फ़ोन के स्क्रीन को लॉक करोगे तो फिर भी जो है आपके फ़ोन में मतलब टाइमर वगैरह शो होता रहेगा एनी टाइम। तो कैसे आप लोग जो है इस always on display को बंद करोगे? अगर always on display ऑन रहेगा तो आपका जो बैटरी है वो जल्दी जल्दी ख़त्म होने लगेगा। तो कैसे आप लोग इसको बंद करोगे गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊंगा आप लोगों को, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। तो चलिए गाइस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। always on display को बंद करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फ़ोन के settings में जाना है। settings में जाने के बाद यहाँ पर से थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा लॉक स्क्रीन का। तो इस लॉक स्क्रीन के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा always on display का। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये रहा ये ऑप्शन और यहाँ पर साइड में जो है ऑन ऑफ का स्विच है, ये ऑन है। तो इसको सिंपली क्लिक करेंगे स्विच पे। स्विच पे क्लिक करते ही ये जो always on display है वो बंद हो जाएगा और आपके फ़ोन में always on display नहीं होगा। उसके बाद और एक शॉर्टकट settings है गाइस, ऊपर से नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर भी आपको स्क्रॉल करके ढूंढ लेना है always on display का ऑप्शन। तो यहाँ पर से आप लोग इसको ऑन भी कर सकते हो और अगर बंद करना है यहाँ पर से ही आप लोग इसको बंद भी कर सकते हो। तो कुछ इस तरीके से जो है आप लोग अपने Samsung Galaxy A15 5G phone में always on display को बंद कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।